तो बहुत बहुत स्वागत है आपका इस Winners Education Point में। अब मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ कि ये एजुकेशन पोर्टल तो है ही, इसके साथ साथ ये आपका पर्सनालिटी management और पर्सनालिटी डेवलपमेंट का भी पोर्टल है, जिसमें मैं आपके लिए स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ये कंटेंट लेकर आई हूँ, जिसमें आएगा stress management. चूँकि एग्ज़ाम के दिन नज़दीक आ गए हैं तो आप सभी स्टूडेंट को stress का सामना करना ही पड़ रहा होगा, इसीलिए हम stress management की इस वीडियो को चलिए अंत तक बने रहिए, इसको देखते हैं और कुछ पॉइंट हम अपने stress को दूर करने के लिए निकालते हैं। पहला है, life is more important than any other exam. आप समझ गए होंगे कि हमारी ज़िंदगी बहुत महत्वपूर्ण है अन्य किसी भी एग्ज़ाम से, तो हमें अपने सबसे पहले जीवन को देखना है और उसके बाद हमें अपने एग्ज़ाम को देखना है। फिर है stress क्यों होता है। stress के प्रमुख जो कारण हैं, stress होता है फर्स्ट ओवर थिंकिंग। हम किसी भी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं, हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, होगा तो कब होगा, कितना समय लगेगा, अगर नहीं हुआ तो क्या हुआ, अगर होगा तो कौन सी पोस्ट मिलेगी। There are lots of thinking जो कि हम अपने दिमाग में डालते रहते हैं, उल्टी सीधी चीज़ें। फिर दूसरा हम नेगेटिव थिंकिंग, पहला तो हम ओवर सोचते हैं, फिर दूसरा हम नेगेटिव सोचने लगते हैं कि अब हमारा सिलेक्शन नहीं होगा और मैंने इतना पढ़ा नहीं है। आप रातों की नींद गंवाना चालू कर देते हैं, आप खाना खाना बंद कर देते हैं, आप stress में आ जाते हैं। फिर तीसरा एनजाइटी, अति अति पढ़ने के बाद आपको थकावट होने लगती है। अगर आपको किसी प्रकार की थकावट होती है तो उसको अपने माइंड को रिलैक्स ही कीजिए, अति पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अच्छा पढ़ने की ज़रूर ज़रूरत है। फिर आप प्रेशर लेने लगते हैं, घर वालों का प्रेशर, आप खुद का प्रेशर, दोस्तों का प्रेशर और बेरोजगारी का प्रेशर। फिर एक्सपेक्टेशन, आपसे लोग एक्सपेक्टेशन करने लगते हैं। एनवायरमेंटल इफेक्ट, जैसे कि ठंड है या फिर बहुत ज़्यादा गर्मी है, तब भी आपको stress होने लगता है। तो आपको इन सब कारणों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आप किस वजह से stress में हैं, फिर उसे दूर करने का आप प्रयास करेंगे। अब आप दूर किस प्रकार कर सकते हैं stress को, तो इसका है कि आप सबसे पहले तो स्टॉप कीजिए over thinking, live in present. आप जिस, आप जो भी आज कर रहे हैं आज अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, यही आपके जीवन में बाद में काम आएगा। फिर search another option, one job can not decided your future. तो सबसे पहले आप पीएचडी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत बधाई, आपने बहुत अच्छी तैयारी की, इसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका सिलेक्शन हो ऐसा दिल से मैं कामना करती हूँ। लेकिन इसके साथ साथ आप और भी ऑप्शन सर्च करते रहिएगा, आप इसी को अंतिम पड़ाव मत मान के रहिएगा। अभी जुलाई का एग्ज़ाम भी बाकी है, तो इसलिए stress का कोई क्वेश्चन ही नहीं आपको अपने दिमाग में लाना है।
फिर है, आपको अपनी प्रायोरिटी डिसाइड करनी पड़ेगी कि आपको क्यों कौन कौन सी चीज़ें अभी पढ़ना है। आपको अपने गोल डिसाइड करने पड़ेंगे कि आपको किस किस जॉब में जाना है। आपको अपने माइंड में क्लियरिटी रहनी चाहिए। टेक हेल्दी फ़ूड और do not talk with negative person. जब भी आप किसी नेगेटिव व्यक्ति से बात करते हैं तो नेगेटिव जो नकारात्मकता है वह एक संक्रामक बीमारी की तरह है, वह अपने आसपास रहने वाले सभी लोगों को संक्रमित कर देती है। तो इसीलिए आपको नेगेटिव पर्सन से दूर रहना है। फिर जान है तो जहान है। आप अगर आप रहते हैं खुश, आप अच्छे से रहते हैं तो आप सब चीज़ अच्छे से कर सकते हैं, अच्छे से पढ़ सकते हैं, अच्छे से आप लिख सकते हैं, अच्छे से आप खुशी खुशी अपना जीवन यापन कर सकते हैं। आप कंपेयर्स मत कीजिए अदर्स से, जैसे कि उसने इतना पढ़ लिया, वो इतने बजे उठ जाता है, मैं इतने बजे नहीं उठ पा रहा हूँ और मैं नहीं पढ़ पा रहा हूँ। तो देखिए, आप जितने समय भी पढ़ पा रहे हैं उतने समय को ही अच्छे से आप कवर कीजिए। mppsc में कभी भी ये कोई कॉलम नहीं है कि जो व्यक्ति बारह पंद्रह घंटे पढ़ेगा वही सिलेक्ट होगा, बल्कि इस टाइम है स्मार्ट स्टडी का, स्मार्टली पढ़िए और बेहिचक बेरोक टोक आपको जो मन करे आप वो पढ़िए। अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी अपना सिलेबस आप देखिए, अपनी प्रायोरिटी के अनुसार आपका जो पोर्शन कमज़ोर है वो देखिए, सिलेबस को हाथ में रखिए, फिर आप कोई ना कोई डेवलप स्किल कीजिए। स्किल डेवलप करने का अर्थ ये है कि जैसे कि जल्दी पढ़ना या फिर जल्दी लिखना या फिर अपने ब्रेन को इस तरीके से तैयार करना कि वो जल्दी जल्दी आपको याद करने में सहायक हो, या फिर अच्छे दोस्त बनाना जो कि आपको हमेशा सकारात्मक एनर्जी दें। और दोस्तों, मुझे लगता है कि इतने बिजी शेड्यूल में आपके लिए ये वीडियो इतना छोटा ही पर्याप्त है। अगर कोई भी स्टूडेंट किसी प्रकार के stress से है तो वो किसी प्रकार का कमेंट कर सकता है, उसकी समस्या को दूर करने का उपाय किया जाएगा। पढ़ाई करते रहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको सतत मोटिवेटेड और रहने की ज़रूरत है और आपको कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस डेवलप करना पड़ेगा, आपको कॉन्फिडेंट रहना पड़ेगा जब तक कि एग्ज़ाम नहीं हो रहा है। खान पीन पे ध्यान देना पड़ेगा और किसी भी फालतू वीडियो से बचना पड़ेगा आपको यूट्यूब वगैरह की। और दूसरा, अपने माता पिता से बात करती रहिए, आराम करिए और संडे वगैरह को जब भी आप बहुत ज़्यादा पढ़ के थक जाते हैं तो थोड़ा आप मंदिर वगैरह भी जा सकते हैं। तो इसी वीडियो के साथ आपके लिए बहुत बहुत अग्रिम शुभकामनाएँ। Thank you for watching.